वहीं भारत जोड़ो यात्रा के प्रदेश संयोजक और केबिनेट मंत्री गोविंद मेघवाल कोटा दौरे पर रहे। मंत्री गोविंद मेघवाल ने बताया कि 9 दिसंबर को सोनिया गांधी Rajasthan दौरे पर आ सकती हैं। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के विभिन्न पहलुओं को लेकर केबिनेट मंत्री गोविंद मेघवाल से खास बातचीत की हमारे सहयोगी भंवर चारण ने।
राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा हाड़ौती में लगातार आगे बढ़ रही है। झालावाड़ के बाद दूसरे जिला मुख्यालय कोटा में इस वक्त यात्रा चल रही है और Rajasthan सरकार के मंत्री गोविंद मेघवाल लगातार मोर्चा संभाले हुए हैं। गोविंद जी, जिस तरह का दावा और जिस तरह की चुनौती खुद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने Rajasthan के कार्यकर्ताओं को, नेताओं को दी थी कि Rajasthan में सबसे बेहतर रिस्पॉन्स यात्रा का रहेगा, क्या कैसा माहौल अभी तक आपको देखने को मिल रहा है?
आप देख रहे हैं जैसे ही झालावाड़ में भारत जोड़ो यात्रा ने प्रवेश किया है, मैं भी इस भारत जोड़ो यात्रा का प्रदेश संयोजक हूँ। मेरे सहित सभी आदरणीय मुख्यमंत्री जी, आदरणीय हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी सहित हजारों कार्यकर्ता झालावाड़ की जो मध्य प्रदेश की सीमा है उसके ऊपर पहली बार मैंने भी देखा लाइव में कि हजारों की संख्या में आकर उत्साहवर्धन, उनका अभिनंदन किया, स्वागत किया यात्रा का। उसी शाम को, चार की शाम को विशाल आम सभा हुई, भयंकर जनसमूह उमड़ा। और इस यात्रा को लेकर जितना भारतवर्ष में अभी उत्साह है ऐसा पहले मैंने नहीं देखा। दूसरा, आपने देखा होगा कि आज़ादी के बाद ये पहली यात्रा है जो इतनी लंबी साढ़े तीन हजार किलोमीटर चल रही है। और इस यात्रा का जो उद्देश्य है वो बहुत बड़ा उद्देश्य है। आप देख रहे हैं कि पूरे देश में महंगाई चरम सीमा पर है, बेरोजगारी चरम सीमा पर है, सेना में अग्निवीर योजना ला करके और सेना का सत्यानाश कर दिया, चार सत्रह साल में भर्ती, इक्कीस साल में रिटायरमेंट। और इसके अलावा जो एक धर्म के नाम पर और धर्म की आड़ में जिस तरह से इन्होंने पूरे देश में जहर फैलाया है, इससे आम आदमी आहत है। लेकिन ये नहीं है,
आप तो यात्रा के प्रदेश संयोजक है, क्या सोनिया गांधी भी यात्रा को ज्वाइन कर सकती है Rajasthan में कहीं?
अभी ऑथेंटिक सूचना नहीं है, छोटा मोटी बात जरूर हुई है, लेकिन अभी तक ऑथेंटिक बात मैं नहीं कह सकता, अभी हम लोग जानकारी करेंगे। लेकिन मैं कहना ये चाहता हूँ कि कोटा, आपको पता है कि धारीवाल जी और मुख्यमंत्री जी ने कितना बड़ा इनका यहाँ का जो है विकास किया है। कोटा उनके नाम से जाना जाता है। मैं भी कोटा में अभी कल से घूम रहा हूँ कि ज़बरदस्त शहर में जो है उनकी साफ सफाई, उनका विकास देखने को बनता है। तो मैं धारीवाल जी को भी इसके लिए धन्यवाद देना चाहता हूँ और मुख्यमंत्री जी को।
लेकिन राहुल जी तो इसको इतने अच्छे से नहीं देख पाएंगे जब जिस तरह से ठहराव हो नहीं रहा, यात्रा सीधे निकल जाएगी।
क्यों नहीं देखेंगे, यात्रा वहाँ से पैदल जा रही है और आप जानते हैं कि इससे बढ़िया कोई साधन नहीं।
तो
अगर किसी चीज़ की जानकारी करनी हो तो आप पैदल चलो।
यात्रा के प्रदेश संयोजक हैं, बड़ा बयान उन्होंने ये दिया है आज कि 9 दिसंबर को यात्रा का एक तरह से रेस्ट डे रहेगा और इस दिन सोनिया गांधी भी Rajasthan में यात्रा को ज्वाइन कर सकती है। गोविंद मेघवाल कहते हैं कि वो राहुल गांधी जिसके बारे में कहते थे सोने की चम्मच लेकर पैदा हुआ है, रोज 35-40 किलोमीटर चल रहा है और भारत को नज़दीक से जाकर के समझ रहा है। कैमरामैन आकाशदीप सिंह के साथ Bhanwar S Charan, first India news, Kota.